Praise the name of the Lord, Hallelujah! Shalom, greetings in Jesus' marvelous name, Hallelujah! भायों बैनों, आज फसा का परब शुरू हो रहा है Passover, जिसे हम Hebrew भाशा में पीशाक बोलते हैं भायों बैनों, वो परब आज शुरू हो रहा है Hallelujah! जैसा मैंने आपको इन्फॉर्म किया था ये परब पूरे साथ दिन तक चलता है 21st evening या 22nd तक ये परब कंज्यूमेट होगा Hallelujah! आप में से जो जो लोग उपवास रख सकते हैं इस परब के दौरान मुझे उपवास में जोइन कर सकते हैं अगर आप में से कुछ लोग एक मील, दो मील स्किप करना चाहते हैं वो भी ऐसा कर सकते हैं ये जो परब हैं, ये heavenly windows हैं जो यहोवा परमिशुर खोलता है अपने लोगों से भेट करने के लिए अपने लोगों की जिन्दगी में अद्भूत काम करने के लिए प्रेद पलूस बताता है कुरुंतियों की कलीसिया को that Christ is our Passover मसी हमारा फसा है प्रभू येश्य मसी फसा का कामिल सिद मेमरा जो आपके और मेरे लिए कुरूस की यग्यवेदी पे घात किया गया हालेलूया तो आज से हम उपवास में ठहरे गए और दिन में दो या तीन बार भी हम संगती करेंगे तो मैं आपके लिए टेक्स्ट पढ़ता हूँ निर्गमन की पुस्तक जिसे हम पंजाबी में कूच की किताब कहते हैं और इंग्लिश में हम कहते हैं एक्सलिस सुनिये प्रमेश्वर ने अपने दास मुसा से कहा ये महीना साल का अरंब है ये जो महीना है फसा फसा जो भाई और बैनों 22 तरीक को है उससे 14 दिन पीछे चले जाईए तो आपको नया साल मिलेगा फसा इस साल के 14 दिन जो केलेंडर प्रमेश्वर ने इसरेलियों को दिया उस किलेंडर के मुआफिक जब पूरा चांद होगा इस महीने में कुल मून चौदमा दिन चांद का तब फसा का मेमना कुर्बान होगा और जब दसमा दिन होगा तब फसा के मेमने को लोग अपने घर में लाएंगे आपको मालम खुदावद येश्व मसी पिरमेश्वर का मेमना है जो जगत के पाप को उठा के लिए जाता है आलेलुया खुदावद येश्व मसी एग्जेक्ली दसमे दिन जब दसमे दिन का चांद था तो खुदावद येश्व मसी गधी के बच्चे पे बैठके येरुशिलम में प्रवेश करते हैं और येहूदी लोग येश्व मसी को ग्रहण करते हैं येहूदी लोग येश्व मसी को ग्रहण करते हैं खजूर की टेहनिया बिच्छा के, अपने वस्तर बिच्छा के, उसे अपने घर में लेते हैं. क्योंकि दसमे दिन ये जो मेमना है, ये घर में ले लिया जाएगा, दसमे दिन. और चार दिन घर में रहेगा चौदमी का जब चांद होगा तो ये मेमना जो है वद किया जाएगा हालेलुया और ये महीना बहुत महत्वपुर्ण महीना है फसास से चौदा दिन पीछे हमारा नया साल शुरू हो गया spiritual new year जो प्रभू ने कहा है जो civil new year है जुईश लोगों के किलेंडर का वो अलग है उसकी कोई बात नहीं हम कर रहे हैं लेकि ये अबीब का महीना परमेशुर का किलेंडर जो है उसके मुआफ़े कि ये बहुत ही मात्तपुरन समय है तो इन दिनों में परमेशुर की हजूरी में ठैरिये दसमें दिन उन्होंने मेमने को ग्रहन कर लिया इसरेलियों ने हालिलुया लेकिन उन्होंने फसा के दिन वो मेमना बेच दिया गया तीस चांदी के सिकों में बिट्रे कर दिया गया वो परमेशुर का बर्रा हालिलुया हालिलुया आपकी और मेरे लिए फसा के दिन पी शाक बहुत गहरी बातें आज हम करेंगे एक सेशन करूँगा मैं टैनो क्लॉक के करीब टैन या टैन तरिटी जिसमें हम ये गहरी बातें शेयर करेंगे ये मेमना जो है भाई और बैनो इसको इस्रेलियों ने भून के खाया परमेशुर ने इस्रेलियों को कहा उस मेमने को लेना चौदमें दिन उसका वद करना उसका लहू घर के बाहर लगा देना ऐसे यू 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 और यू यू यह है ताव का ठीए अधर निशान लगाता है परमेशुर हमारे ऐसे ऐसे यह ताव का निशान है और यह अलफ है अलफ हैं निशान हैं यह है जो परमेशुर लगाता है अपने लोगों के ऊपर ये ताव की सील इस्रेलियों ने अपने घर की चौकट पे ऐसे लहू लगाया ऐसे लहू लगाया ऐसे लहू लगाया उस रात मौत का दूद यूदी लोग उस दूद का नाम बताते हैं मस्तेमा वो निकला वो दूद कुछ भी नहीं देखता सिवाई लहू के सिवाई लहू के उसने कुछ नहीं देखा जिस घर की चौकट पे ऐसे यूँ यूँ और यूँ ताब का चिन था लहू का खोन लगा था मेमने का उस घर को उस मौत के दूद ने छोड़ दिया उसे कहते हैं पी शाक पी शाक का मतलब बाइपास कर गया जम्प मार के उपर से निकल गया दूद उस घर के उपर से कूद के दूसरे घर में चला गया उस दूद ने फसा के दिन भाई और वेनो ये नहीं देखा कि घर के बाहर नेम प्लेट पे लिखा है रबी योहानन रबी बन यहूदा या रेवरेंड डॉक्टर फलाना फलाना या बिशिप डॉक्टर फलाना फलाना या पोप ओवर आर्चिंग विशिप His Holiness राइट रेवरेंड लेफ्ट रेवरेंड ऐसे लगी नेम प्लेट नहीं देखी दूद ने केवल लहू देखा इधर लहू इधर ये जो है ना दिल की चौकट इधर लहू चाहिए आप कहें मैं रेवरेंड डॉक्टर फलाना धिमका हूँ ये नहीं चलेगा केवल लहू देखा जाएगा इश्यू मसी के लहू में आप ढगे हैं या नहीं क्या शर्त है पहला यूनाइक की साथ में वहां लिखा है अगर हम जोती में चले if we walk in the light जोती अगर हम जोती में चले आपको मना हम जोती क्या है ये कलाम है जोती 119 भजन की 105 आयत तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चराग और मेरे राहों के लिए जोती है अगर ये आपके अंदर जल रही है कलाम की जोती हालेलुया बचन की जोत अगर आपके अंदर जल जल रही है इसे लिखा है दीपक यहोवा का दीपक हालेलुया अगर ये कलाम आपके अंदर जल रहा है मैं एक वचन पढ़ दूँ आपके लिए नीती वचन छे का तेई सुन लिजिए for the commandment is lamp commandment के लिए Hebrew word है मिजबा आग्या, इस कलाम की आग्या इस वचन के अंदर दी गई आग्याओं के अनुसार आप जीवन जीते हैं ये कलाम जो है इसकी आग्याएं आपके अंदर एक चराग बनती है दीपक बनके जलती है and the teaching a light और जो आप सिक्षा लेते हो, सच्ची और खरी सिक्षा परमेशर के सच्चे और खरेदासों से ठगों से नहीं, सच्चे खरेदासों से जो परमेशर के कलाम की सिक्षा लेते हो, वो एक रोशनी है आपके अंदर and the reproof of discipline are the way of life जब धर्मी लोग आपको ताड़ते हैं कलाम से आपकी भर्तसना करते हैं आपके बुरे मारगों को उजागर करते हैं आपको कलाम का डंडा लगाते हैं ताकि आपका जीवन बच जाए आप अनुशाशन में आएं, आत्मी का अनुशाशन में तो वो क्या है, लिखा यहाँ पे the reproof of discipline are the way of life जीवन का रा है आज लोग परमेशुर के कलाम का डंडा नहीं लेना चाहते हैं वचल में लिखा है, परमेशुर का कलाम हत्वडे की मानंद है जो चटानों को तोड़ता है वचल में लिखा है, परमेशुर का कलाम अगनी की मानंद है जो पाप की गंदगी को जलाता है वचल में लिखा है, परमेशुर का कलाम मेगों की तरह, वर्शा की तरह बरसता है जो हमें धोता है प्रमेशुर का कलाम जोती की तरह हमारे मारगों को प्रशच्चत करता है प्रमेशुर का कलाम प्रेज़ को लूस लिखता है ये जो पवित्र शाच्तर है पवित्र आत्मा की प्रेज़ना से रचा गया है ये हमें सिखाने के लिए ताड़ना करने के लिए ताड़ना नहीं है बरकतों की दुकाने खुली है बस आपको ये देने जा रहा है रियल स्टेट मिलने जा रही है जमीन, बंगला, गाड़ी वीजे लगने जा रहे है आपके काम करने आया ये शुमसी आज बड़े-बड़े काम में उनगे बस ये है और वचन नहीं है कुछ भी सुन लीजिया आप ये वचन सिखाने के लिए प्रवलूस लिखता है तिमोथियस को पत्री लिखके कहता है सारा कलाम परमेशुर की आत्मा की प्रेड़ना से रचा गया है ग्रीक वर्ड है थियोस नस्टस परमेशुर की आत्मा से रचा गया के लिए शब्ड है थियोस नस्टस थियोस का मतलब परमेशुर ग्रीक में नस्टस का मतलब नथनों से निकला स्वांस परमेशुर के यहां से जो सांस निकला उसने कलाम रचा है ये जंदा कलाम और ये सिखाने के लिए ताड़ना देने के लिए हमें रिप्रूफ करने के लिए हमारी कमिया गटिया निकालने के लिए और मसी में हमें फलवंत करने के लिए ये गुणकारी है तो भाई यर बैनों अगर हम जोती में चलें जैसे वो भी जोती है तब तब condition है if we walk in the light if we walk in the commandments अगर इन आग्याओं के अनुसार हम जीते है if we walk in the light रोशनी क्या है कलाम कलाम परमेशुर की आग्याएं परमेशुर की विधियां परमेशुर की नयाएं अगर इनकी अनुसार आपका जीवन है तो आप जोती में चलते हैं तो पहले यूना एक की साथ कह रही है तब उसके पुत्तर येशु का लहु आपको शुद्द कर रहा है बहुत से मसी लोगों के जीवन में येशु मसी का खून काम नहीं कर रहा क्योंकि वो लोग परमेशुर के कलाम की जोती में नहीं चल रहे हैं आप सौ बोलते रहो येशु के लहु की जै आप हजार बार कहते रहो लहु के अगर आप उसकी आग्याओं के अनुसार नहीं चलेंगे तो येशु का खून काम नहीं करेगा ये जो कलाम है और येशु मसी का लहु और पवितर आत्मा तीनों आपस में मिलके काम करते हैं हलेलुया तीनों जिन्दा है कलाम जिन्दा है येशु का लहु जिन्दा है पवितर आत्मा जीवित आत्मा है महा परतापी परमिश्वर का आत्म है तीनों मिलके काम करते है आपको मालूम जब आपके जीवन पे येशु का लहू है येशु का लहू पवित्र आत्मा को निमंतरन देता है पवित्र आत्मा केवल आपको मालूम कहां उतरता है यहां पे लहू होता था यह मर्सी सीट है यह आर्क ओड़ कावनेंट है यहां पे लहू है निर्दोश लहू इस लहू के उपर जलाल के बादल के बीच में होके यहोवा पर मेशर उतरता था यहां ठहरता था यह करूबों के जो पंक है यह आपस में ऐसे यूं मिलते थे यह यूं आपस में मिलते थे करूबों के पंक इनके बीच में यहोवा का जलाल उतरता था प्रभू ने पांच बार कहा मुसा से मुसा की पांच बस्तवों में कि प्रभू ने कहा यहां मैं तुझे मिलूंगा पुराने नियम में परमेशर से मिलने की कोई और जगा नहीं थी इधर लहू के उपर यहोवा आपके अपना सिंगासल लगाता था ये यहवा का तख्त है अब ये इधर होना चाहिए इधर हलिलुया तो येश्यू का लहू पवित्र आत्मा को बुलाता है पवित्र आत्मा बगैर येश्यू के लहू के कभी उतर नहीं सकता जहां येश्यू का लहू नहीं वहां पवित्र आत्मा नहीं जहां पवित्र आत्मा नहीं वहां परमेशुर का कलाम नहीं आपको मालूम उत्पती की पुस्तक पहले दियाए कि दोवजन में लिखा है परमेशुर का आत्मा पानियों पे ऐसे मंडला रहा था ब्रूड कर रहा था जैसे मुर्गी अंडों को सेती है पवित्रात्मा ऐसे मंडला रहा था पानियों के उपर तीसरे बचन में लिखा तब यहोवा ने कहा तब यहोवा ने अपने मू से कलाम भेजा पहले पवित्रात्मा उतरा है फिर यहोवा का कलाम आया है offenses अभी सूर्य चान्द नहीं मने है सूर्य चांद तारे नहीं बने यह रोशनी कौन सी रोशनी है यह रोशनी परकाशित वाक्या 13 का 8 प्रमेशुर का मेमना जो स्रिस्टी के पहले से वद किया गया उस मेमने के लहू में है यह रोशनी आपको मालूँ विज्ञान क्या कहता है इनसान हमारे शरीर के अंदर जो लहू है विज्ञान बताता है हमारे लहू के अंदर कंजील्ड लाइट है हमारे बलड के अंदर फोटॉन्स भाग रहे है जो रोशनी से भरे है येशु का लहू पारलौकिक लहू है येशु का लहू स्वर्गिय लहू है येशु का लहू प्रेजतों के काम 20 के 28 में लिखा है यहोवा का लहू है और वो लहू जोती से भरा है रोशनी से भरा है वो ही रोशनी ये कलाम में है तो भाई और बेनों उस मौत के दूद ने केवल खून देखा ये नहीं देखा की बाहर नेम प्लेट पे लिखा रेवरेंड डॉक्टर फलाना डिमका बिशप सहाब, आर्च बिशप सहाब, चीप पास्टर ये लोगों ने बनाई हैं पद, अपने लिए खुद बना लिए पापा, डेड़ी मेजर प्रॉफिट, माइनर प्रॉफिट ये कुछ भी नहीं है ये इनसान के हिर्दे की लालसा है अपने आपको बड़ा बनाने के लिए, इधर देखिए प्रमेशुर ने जिन संतों को बुलाया, नभीयों को बुलाया, प्रमेशुर ने का मैने तुझे नभी चुना है, वो प्रमेशुर क्या मुसा कहता प्रभू मैं तो बोल भी नहीं सकता, मैं अकलाता हूँ जितने प्रमेशुर के संते, किसने अपने नाम के आगे प्रॉफिट लगाया ओवर आर्चिंग बिशप लगाया मेजर माइनर प्रॉफिट लगाया पापा डेड़ी अपने नाम के आगे लगाया बताईए दिखाईए इस कलाम में से वो तो अपने आपको खाली करते थे प्रभू के आगे प्रभू को बोलते थे हम कुछ भी नहीं है प्रभू तू सर्वस है तो इस फसा के परप्पे मेरे संग जुड़ें साथ दिन के उपवास में जीवन में से बंदन तोड़ेगा यहोवा का शाश्वत आत्मा हम मेमने के लहू पे मेमने की महान कुर्बानी पे उसके महायग्य पे मनन करेंगे साथ दिन आज मैं दुपहर को अराउंट 10.30 देखूंगा एक सभा करते हैं जिसमें फसा की पहली मेटिंग करेंगे हम फसा का पूरा परव मनाएंगे और यहोवा परमेश्वर आपको चंगा करेगा यहोवा परमेश्वर आपके बंदन तोड़ेगा यहोवा परमेश्वर आपको संदेश लेके मैं आपके साथ शामिल हो जाऊंगा गॉड ब्लेस यूँ सब कुछ यह मसीए